तो आज हम करने जारें एक्जामबल नूमर 14 15 और उससे रिलेक्टेद एक्ससाज 5.3 के कुछ कुछ को तो एक्जामबल नूमर 14 को देखते हैं तो हमें शुरू के थाउजन पॉजिटिव इंटीजर निकालने इसका मतलब शुरू के थाउजन पॉजिटिव इंटीजर को लिखा जाएं तो कुछ ऐसा होगा वाल टू ट्री से डोट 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 प्लस थाउजन तब जाएगा प्लस का यूज निकालने के लिए लिखाए जो कि हमें क्वेशन पूछा है तो अगर यहां पर देखें तो एक ही विल्यों लाएगी वन दी की विल्यों जाएगी वन क्योंकि यह गंजलेटिव नंबर्स है और सम का फार्मला यूज करें तो सम्क और थाउजन तर्म एकॉल टू एन बाई टू बदल थाउजन बाई टू क्योंकि हम थाउजन टर्मिक करने काला चाहरें प्लेके टू है प्लस एन माइनस वन तो ठाउजन मीनस स्मुण एं। ए टी की विल्यों तो से थाजनु माइनस हो आजेका नजस्टन जा ona जाएगा। ने यह haar न क्योंकि तो इसमें टू स्कारे तो यह हो जाएगा ऑट जाएगा उच्ण को ढुफिट्विट्विए करें तो यो जाएगा थीण भी जी करणदेड ही अपिवीट जीरो यह हमारा संब फ़र्स्ट थाउच्ट एगां तो यहां प्लस हम लिए उसके इंटीजर की बात के लिए थी पोजितिर इंटीजर की बात के लिए थी इसलिए अब वन से स्टाट किया और एंटर्म तर निकालना है यहां पर एक वेल्यू वडिकी वेल्यू बीवन हो जाएगी और एंग वेल्यू इसल्फ एंटी रही और फाम विश्क लेए शेंका तो हम लिखेंगे एन बाइटू ब्रेकट टूए प्लस एंट माइनस वर इन्टू दी एन के वेल्यू पता नहीं है एक वेल्यू है वन तो टू इंटू वन प्लस एन माइनस वन इंटू दी के वेल्यू भी है वन तो एन बाइटू टू वन जाटू प्लस वर नो मुल्टिप्लाइग करने पर को मतलब नहीं आएगा तो इसले हम इसे एन माइनस वन ऐसे लिखत दोनों में कर देते तो यह हो जाएगा तो हम इसे लिख सकते हैं यह प्लस वन डिवाइड वाइड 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 और यह फर्स्ट एग ने चुनल नंबर का सम का फार्मॉला भी हो जाएगा बलागर हम सब्सक्राइब के शुरू के हाउजन यह 2000 यह 500 यह कितने भी नंबर का सम निकालने तो हम यह पिए यह बिल्डी लिख देंगे जहां तक काम निकालना है वन से देखें तो यह आपी गांगा वार्मॉला इस से पहले भी उसक्या होगा और इसका आगे भी यूज होने वाला है ने इस प्रास में इसलिए याद कर लेंगा लेना है एक्स किस तरीकेस निकलेगा मतलब अगर हमें निकाला है तो 3 प्लस 2N में n की वेल्यू रख देंगे और इस प्रास 24 निकाला मतलब साम फ़स्ट 24 तर्म उसके लिए में ए ए और टी की जरूत पड़ेगी ए 24 जाएगा ए और टी इसके यह पर से निकाल सकते क्यों क्योंकि आगा यह एं की वेल्यू है कम लिख सकते हैं एक की वेल्यू हो जाएगी की वेल्यू और न की वेल्यू वन होने कारण समकिसे लिखेंगे 3 प्लस 2 इंटू 1 ब्लद 2 अंजा 2 और 3 5 ऐसे ए 2 की वेल्यू जाएगी 3 प्लस 2 इंटू 2 2 जाप हो और 4 और 3 7 तो दी हम निकाल सकते ए 2 माइनस ए 1 जो क्यों जाएगा 7 माइनस 5 मतलब 2 तो अब हमें A D और A किनों की वेल्यू पता है तो हम A से 24 निकाल लेंगी न बाइगी 24 बाइगी 2 A प्लस N-1 जा N की वेल्यू 24 ए इंटू D इसकाल लेंगे 12 अंजा एगा 2 इंटू A की वेल्यू 5 ए 24 माइनस ए 23 वे वे टी की वेल्यू 2 ए 12 तो 5 जा 10 प्लस 23 तूजा 46 सोल हो रहे तो 12 इंटू 56 और 12 से वंटिप्लाएं गाले 56 में तो 12 6 ए 72 25 गालए 67 तो फस्त ट्वंटिफूर्ट का सम हो जाएगा 672 तो इस तरही की कॉस्च्चन एक्सराइज में भी है उससे देखते है तो क्योंसा नबर 10 एक्सराइज 5.3 तो देख्या एक्सराइज 5.3 ए और इस डिफाने इस विदो हमें दो में देखे ये एक पर नहीं करें तो हम देखे here here a equal to a1 3 plus 4 into 1 4 1 तो 4 वो 3 हो जाएगा 7 a2 3 plus 4 into 2 4 वो जा 8 8 वो 3 हो जाएगा 11 a3 equal to 3 plus 4 into 3 4 3 वो 12 वो 3 हो जाएगा 15 तो यहाँ चेका सकते हम मतलब भी 4 तो इसका मतलब यहां दोनों जागए पर कोग डिफ्रेंस सेम आया है इसका अंसे हम लिख सकते हैं तो इस फो मनें पी वह है दी इकोल टू जो कोग डिफ्रेंस इंगा फोर अब हमें 15 तर्लों तक का सम निकालना था इसलिए मेटेंगे इस 15 उकल टू एंबधी 2 A यह प्लस 8 मैंब जा इसलिए 15 तो गी विए 7 प्लस 15 तो इसलिए 14 प्लस cटा मैंब नो फोर इसलिए सेवंट वुजा 14, 14 वुजा 56, प्लास काल वेते, 50, 10, 60 और 10, 70 वुजा आएगा, इंटो 15 अपोन 2, 270 काटे, तो 35 जा आएगा, 15 फैट जा 75, 15 ती जा 45 और 7, 52, तो अगर यह एंट अपोन काना है, तो शुरू के 15 तर्म तक कस्तम 25 हो जाएगा, सेकेंड में हमें एंट तर्म दिया है, तो सबसे पर हम चेक करें, यह एपी है या नहीं है, जिसना के हमें क्योश्यनल कुछ है, तो एवन, मतलब एपल तो हो जाएगा, नहीं माइनस 5 इंट वर और 5 अंजा 5, 9 मेंस 5 माइनस करेंगे, तो एंसर आएगा 4, जिसे A2 एकोल तो 9 माइनस 5 इंट तो 2, एकोल तो 5 तो 10, नहीं मेंस 10 माइनस करेंगे, तो एंसर आएगा, माइनस 1, A3 इकोल तो 9 माइनस 5 इंट तो 3, 5 तो 15, 9 माइनस 15 माइनस करेंगे, तो एंसर आएगा, माइनस कर 6, अब चेक करें, here, A2 माइनस A1, मतलब माइनस 1, माइनस 4, इकोल तो हो जाएगा, माइनस कर 5, 10, A3 माइनस A2, मतलब माइनस 6, माइनस का 1, तो माइनस माइनस प्लस, तो माइनस 6, प्लस 1, मतलब माइनस का 5, तो हम यहाँ पर लिट सकते, तो, 8 4, अने भी, where, D equal to minus 5, जो की दोनों में common है, इसमें common difference हो गिया, अने, प्लब में, sum of first 15 तर्म मनें काला है, तो हम लिएगेंगे, A is 15 equal to, N by 2, मतलब 15 by 2, बैके 2A, तो 2, इंटो A, प्लस N minus 1, मतलब 15 minus 1, इंटो D, value पूट करें, 15 by 2, 2 इंटो A, मतलब, आपे A की value है, 4, तो 2 इंटो 4, प्लस 15 minus 1, 14, इंटो D की value है, माइनस का 5, 15 by 2, 2, 4 जा 8, प्लस माइनस माइनस, 14 का इंट चा, 70, आपे 8 minus 70 हो जाएगा, माइनस का 62, आपे 15 by 2 है, 2 से divide करते, तो इंसर हो जाएगा 31, अब 15 का, माइनस 31 में multiply करें, तो माइनस का इंसर आएगा, तो 15 इंटो 15, 15 तीज़े 45, और 146, तो sum of first 15 टर्म हो जाएगा, इसे भी बिए लिए, जिसका N तर्म में दिया है, वह है minus 465, यहाँ पर question को थोड़ा शोटा भी कर सकते थे, हम A plus A N का formula भी उसकर सकते थे, हम यहाँ पर अगर A 15 निकाल लेते, तो direct यहाँ पर A plus A N, बतलब A 15 दख सकते थे, तो थोड़ा शोटा हो जाता, पर यहाँ इसे शोलोगा ना पड़ जाता, तो जो तुम्हें सही लगे, उस तरी किसा कर सकते हो, next question क्यों बड़े, question number 11, इस the sum of first N term of an F is 4N minus N square, अगर sum of first N term, 4N minus N square, हमने उसे S N से शोल कर दिया, what is first term, तो first term क्या होगा, उसने से S1 से शोल कर रखा है, बुक में, हमने भी S1 से शोल कर दिया, तबके first term होता है, A1 या A, what is the sum of first two term, शुरू के 2 term क्या होगा, यह पूछा है, what is second term, second term क्या होगा, बलग A2 यह पूछा है, ऐसे पूछा है, similarly find the third and tenth and end term, third and tenth term में भी निकालना है, तो A1 के रिए तो simple हो जाएगा, so, A1 एकल टू, 4, एक रिएगा बना रहेगा, तोकि यहां, S, N की वैल्यो के रखिए, और N की जागे हम क्यों वेल्यो कुट करनी है, minus N square मतलब बन का स्क्राइग, normally, हम जो formula लागा पर solo करते हैं, यहां पर A, की वैल्यो क्यों पहले से ही रख दी गई है, और इस तरीके से एक्वेशन बनी है, जहां हम एकवल N की वैल्यो कुट करने की ज़र्वत है, यहां के लिए था, हमारा formula था, A plus A minus 1 into D, यहां A और D की वैल्यों रख चुके, उसके पाद यह equation बनी है, इसलिए हम यह पर क्यों N की वैल्यों पर जो कोई दिया है, जैसे कि अगर कोई term में दिया है, किसी सीरीज के N तर्म तक के सारे term को आपस में जोड़ दिया जाए, तो S1 के लिए होना जिए है, कि चुनुके 1 term को जोड़ दिया जाए, तो के वर 1 term में यह answer आएगा, मतलब S1 और A1 दोनों आपस में बरावर होंगे, S2 निकाल लिखता है, तो S2 equal to हो जाएगा, 4 into 2 minus 2 का इसके, 4 into 2 8 minus 2 का इसके 4, 8 minus 4 हो जाएगा 4, अब A2 निकाल लिए कि लिए खाए, तो H limit, S2 क्या होता है, तो S2 होता है, A1 plus A2, शुरू के दो दानों को जोड़ेंगे, तो S2 निकलेगा, अब A1 क्या चीज़े, अब भी हाल हमने बात करें थी, S1 A1 के बराबर होगा, क्योंकि A1 में हम A term का sum लेंगे, मतलब पहले term का sum, और पहले term में किसी भी चीज़े को जड़ा नहीं जाएगा, इसका लिए उसको बेसा बेसा लिख दे जाएगा, तो A1 और S1 को बराबर लिख सकते हैं, A2 जो हमें पता नहीं है, पर S2 में पता है 4, तो S1 की वेल्यू लिखे और इस साइड में बैस दे, मतब 4-A1 की वेल्यू हमेर पास 3, तो A2 की वेल्यू आ जाएगी, और 4-3 होता है 1, तो A2 की वेल्यू हो जाएगी 1, अब A3 की वेल्यू पुशी दी, तो पर नहीं हम लिख सकते हैं, A3 की बारे में, A3 का पंता है, जब A1, A2 और A3 को आपस में जोड़ा रहा है, अब हमने, A3 का जीक्राइब क्यों किया, क्योंकि हम यह पर क्यावल, A3 का जीक्राइब क्योंकि हम निकाल सकते हैं, ना कि कोई टार्म, इसका एंसम ने, A3 का जीक्राइब किया, और उसकी वेल्यू, शुरू के तीन टर्मों को जोड़ने पर आती है, इसका एंसम एंसम निकालने में, इससे हैल में मिल सकती है, अब A3, मतलब यह आपर 3 बूट करूं तो, 4 इंटू 3, माइस 3 का स्क्राइब, A1 प्लस A2, तो A1 प्लस A2, तो ओल्रेटी, A2 होता है, प्लस A3, तो 4 तरी चा, 12, माइस 3 का स्क्राइब, 9, A2 यहां जाएगा माइस में, तो A2 साब 4, यह माइस में 4 आ जाएगा, A3 की वेल्यू, तो 12 माइनस 9 होता है, 3 और 3 माइनस 4 होता है, माइनस का 1, इकोल तो A3, तो A3 की वेल्यू हो जाएगी, माइनस 1, अब नूर्मल से यह बात हम समझ सकते हैं, कि A2 निकालने के लिए, हमें S2 मेंसे, S1 माइनस करना पड़ा, ऐसे ही, A3 निकालने के लिए, हमें S3 मेंसे, S2 माइनस करना पड़ा, तो इसे आप समझ देख सकते हैं, A10 निकालने के लिए हमें, A10 मेंसे, S9 माइनस करना पड़ेगा, क्योंकि A10 का मतलब होगे, A1 से लेखे, A10 का सम, और S9 का मतलब होगे, A1 से लेखे, A9 तक का सम, अब इन दोनों को माइनस करेंगे, तो A1 से A9 तक के सम, आपस में माइनस होगे 0 हो जाएंगे, ओके बड़ A10 बच जाएंगा, तो इसकारण से, A10 की विल्यू, H10 माइनस S9 हो जाएंगी, अगर हमें S10 निकालना है, तो इसमें हमें, N के जगा 10 बुट करना पड़ेगा, तो इम न लिखेंगे, 4 इंटु 10 माइनस 10 का S2 , माइनस S9, तो इससे ब्रेकेट में लिखेंगे, क्योंकि माइनस आ रहा है, 4 इंटु 9, माइनस 9 का S2 , 4 टेंज जा, 40, 10 स्केल 100, माइनस 4 न 9 जा 36, 9 का S2 , 81, 40 माइनस 100 होता है, माइनस 60, बादा नंपर मैनस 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 फोर्टिफटी प्लस का यह एगा और यहां पर 60 मैनस का अलगर वाहता जाएंगे चैने तो नंपर मैनस के ब्सक्टी जो की एक यह जाएगी एक आधर न की विल्लीव दूद देखें तो वह जाएगी S N minus S N minus 1 इसे सो नोगे लगे तो S N मतलब 4 N minus N square minus S N minus 1 मतलब 4 N minus 1 minus N square मतलब N minus 1 का whole square 4 N minus N square is it is minus 4 इसे सब्सक्राइब 4 N और minus 1 से होगा माइनस का 4 माइनस यहाद whole square होगा तो N square minus 2 into N plus 1 और bracket लगेगा क्या के minus है और सो लो करें 4 N minus 4 minus से साइड जाएगे सबके तो minus का N square minus minus plus का 2 N minus plus minus minus का 1 अब यहाँ सोल्ड हो करना थे जो फिर सोल्ड हो और है उसके पाद minus का multiply भी करते जाते हैं तो 4 N minus N इसके यहाँ पर 4 N plus का और 2 N भी plus का तो 6 N minus से multiply वहने तार जाएगे minus से 6 N minus 4 minus 1 total minus 5 माइस से multiply वहने करना से plus का 5 minus का N square minus से तो plus का N square N square यह minus का यह plus का है अब आसमें 0 हो जाएगे 4 N मेंदे 6 N में माइस का जाएगे तो minus का 2 N बचेगा plus 5 तो अन की विल्ली हो जाएगे माइन तर्म की विल्ली हो जाएगे minus 2 N plus 5 ओके अब question number 12 को जेखे question number 12 find the sum of first 40 positive integer divisible by 6 शुरू के 40 positive integer जो 6 से divide हो जाए उनका sum बताने तो हम A भी मैना सकते अगर 6 से divide होने तो पहले टर्म हो जाएगे 6 अगला हो जाएगे 12 अगला हो जाएगे 18 डोट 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 ऐसे हमें 40 टर्म में तक का बताना है इसका मतलब हम लिख सकते हैं A एक्वल टो जाएगे 6 D एक्वल जाएगे 6 क्योंकि यहाँपे यह सब 6 का divisible है इसका मतलब इनमें डिफ्रेंट भी 6 का होगा और A की वेल्य हो जाएगी 40 क्योंकि हमें 40 टर्म तक का सम बताना है तो A is 40 जो हमें बताना है उसकी वेल्य हो जाएगी N by 2 मतलब 40 by 2 2A प्लस N minus 1 मतलब 40 minus 1 इंटू T 40 जट टू डिवेट करें 20 2 A के वेल्य हो जाएगी वेल्य हो 6 40 minus 1 जाएगी वेल्य हो जाएगी D के वेल्य हो 6 20 2 6 जाएगी वेल्य हो 12 39 मतलब 6 करें 6 9 जाएगी 54 6 जाएगी जाएटीन और 5 23 12 और 234 को प्लस करें 12 जाएगी 246 मुल्टिप्लाई में 20 मुल्टिप्लाई में 20 में 246 जाएगी तो 1 0 तो आ नहीं 6 जाएगी 4 जाएट ओवर 9 2 जाएगी 4 9 2 0 तो एसे कोशन में खास्ता हमारा एपी बनाना जो में दिया नहीं है कोशन को चाटिन है पाइड नस सम अफ 15 मुल्टिप्ल उफ 8 समँफ फर्स 15 मुल्टिप्ल बताना एट के तो हमारा यापर एपी हो जाएगा एट के मूल्टिपल पहला मुल्टिपल हो जाएगा 8 खूदी 2 जाएगा 8 तूजा 16 थार्ड हो जाएगा 8 तीजा प्रंटी को डॉट डॉट दॉट हमें 15 ते समय पताना है तो 15 टार्व लिप भी हां नहीं है कि इसे दाधा विश्य उगा यह पर भी तो हम यह पर लिख सकते हैं A की वेल्यू हो जाएगी 8, B की वेल्यू भी 8 और N की वेल्यू आपर 15 हो जाएगी तो A is 15 जो आपके निकान ना है उसकी वेल्यू हो जाएगी 15 by 2, formula double use नहीं काते है, 2 into A plus N minus 1 into D, मतलब 8, 15 by 2, 8 plus 16, plus 15 by 1 is 14, into 8, 15 by 2, 16 plus 14 जाएगी 112, 16 और 112 प्लस करेंगे, तो N सर आएगा, 128, 2 सक आटे 128 को, तो 64 N सर आएगा, 15 से 64 को मुल्टिप्लाय करें, 15 जो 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 60, 15, 6 होता है, 90 और 6, 96, तो answer हो जाएगा, शुरू के 8, 15, multiple का sum, 960, अब question number 14 को देखे, question number 14 है, find the sum of the odd number between 0 and 50, 0 से लेके, 50 तक के बीच के, सारे odd number का sum निकालना है, इसका बतला है, हमें 1 प्लस 3 प्लस 5 प्लस 7 प्लस 9 ऐसे करते गोर, 49 तक का sum करना है, और sum करने के लिए, हमें, या तो, A, A और D की रहत पड़ती है, या, A, A और last term की रहत पड़ती है, या last term है, पर N की value नहीं है, जो पहले बादे formula में भी चरवते हैं, तो दो तरीके साम या पर N की value निकाल सकते हैं, जिसमें पहले थारीका हम पहले भी सिख चुकें, अगर A, N दिया है, तो N की value निकालना है, और दूसरा तरीका, वो basic fact है, नोर्मली हम 1 से लेके, किसी भी even number तक को देखे, तो वहां तक total मिलाके, आधे odd number और आधे even number होते हैं, मतलब यहां पर 50 के लिए का आता है, तो उसके भी में 25 even और 25 odd हो जाएंगे, चाहे तो हम A, N के 3 ही निकाल लेते हैं, ही है, A equal to 1, D equal to 3 minus 1, मतलब 2, and A, N equal to 40 है, जातर का में सम निकाल लेते हैं, A, N का फर्म ला होता है, A plus N minus 1 into D, A, N जो 49 दिया है, A की value 1 plus N minus 1 पता नहीं है, और D की value है, 2, 1 इस ताहिने minus हो जाएगा, 48 हो जाएगा, 2 multiply में है, इंदर divide में जाएगा, तो उसे divide कर लेकारें से, यह वाला पार्ट वीडियो में वेकोड नहीं हो सक हो जाएगा, इसला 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 एक को बता रहा हो, हमने यह पे 48 को उसे divide कर लेकार, 24 हो जाएगा, तो प्लस का हो गया, 24 प्लस 1 25, अब N की value आगे है, हमें नहीं कालना था, 50 के अंदर तर लाने वाले, ओर नमर का सम, मतलब 49 तक का सम, इसला हमने, N by 2, 25 upon 2, A plus A N, मतल इसला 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 हमने, तो आज के लिए अपने ध्यान लगना, हमेशा कुछ रहना, बढ़ा सपनी देखना, और पुरा करने की पुरी कुशिश करना, और एक बाल अच्छे वे से आनकना, you are the best